So, welcome to the another learning episode. आज इस वीडियो के अंदर आप सीखने वाले हैं कि आपको support और resistance को किस तरीके से trade करने हैं. जब हम breakout trading की बात करते हैं, तो breakout trading में कैसे पैसा बनता है? आज आप exactly सीखने वाले हैं घंशाम सर के साथ. So, sir, here we go. चलिए, हम लोग start करते हैं अपना breakout system की breakout को कैसे हम follow करते हैं, क्या-क्या चीज़े उसमें हमें देखनी होती हैं, क्या-क्या चीज़े हमें apply करनी पड़ती हैं. सबसे पहले चीज़ तो एक बात मैं हर वीडियो में बताया हूँ ये चीज़े कि आप trend को follow करो. ट्रेंड की side में, अगर आप 100 quantity daily कर रहा हो, तो trend की side में जा रहा हो, तो 100 quantity करो, trend के against अगर breakdown हो रहा हो, तो 50 quantity है. ये ध्यान रकना, ये rule को कहीं पर भूलना नहीं है, कभी भी नहीं भूलना है, कभी भी. तो अब breakout के लिए क्या होता ना, पहले तो हमें कोई range चाहिए होती है, छोटी सी, कि market देखिए हर दिन क्या होता, market trending तो रहेगा नहीं, या हरत में market trending रहता नहीं है, एक घंटे उसने trending दिया, 200-300 point वो उपर गया, नीचे गया, उसके बाद जाके वो कहीं साइडवेस हो जा कि साइड ये नीचे की साइड में breakdown करेगा, तो मुझे अच्छा पैसा मिलेगा, लेकिन हमें ये सोचना नहीं है, हम option buyer है, क्योंकि अगर उसी साइड में वो पूरा खतम कर दिया, फिर क्या होगा, हमारा तो premium गया, तो हम breakout पे trade करना है, उस चीज को जब हम breakout करेगा market, तब ह पहले उसकी चीजों को समझ लेते हैं, breakout और breakdown को कैसे हम follow करते हैं, चार्ट ताइम फ्रेम आप 15 और 5 प्निट दोनों पे follow करो, कोई दिकत नहीं है, हम 5 में पे करते हैं, तो जातर 5 में थोड़ से candle ज्यादा दिखती है, तो वहाँ पे 5 में पे follow करते हैं, अब 5 में पे breakout, ति बढ़ हैं, बढ़ हैं, बढ़ हम 5 में उसका हैं, बढ़ हैं मक्नलव पेड़ जेए, को सम्झा नक्रम कि अब इस पीचेट और ऐसे करघव खेंए, को सम्झेज्व फिरियून को थे को सम्झीद, कृ संभा आपे फृइडग को सम्झों, बलकुल तो यहां पर दिखेंगे दो चीजे ध्यान किया पहले तो जब मैं सपोर्ट बनाता हूं यह सपोर्ट को फॉलो करता हूं तो वहां पर अब यहां पर मैं ड्रॉ करता हूं कुछ पहले सबसे पहले चीज तो यह होती है कि मार्केट मुझे एक रेंज में चाहिए होगा अब रेंज का मतलब लोग यह निकाल के बैठते हैं ना कि यह जैसे माली जेकि फोटी वन ताउजन एट हंडेड है तो फोटी वन ताउजन ए यह हो 710 हो तो हमें कब फॉलो करना है जब कम से कम मार्केट अगर आप बिगनर हो तो ध्यान अकना कम से कम मार्केट पीजिस्टेंस ले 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 उसके पहले आप देखो ही मत अप सीख रहे हो तो पहले वहां पे जाओ जहां पर प्रोविल्टी जादा है पहले उसको को गया तीम में बहुत टाइम लग जाएगा साइद आज बने गाया नहीं बनेगा कोई बात नहीं नहीं बना तो पैसा लेकर मार्केट लिए पैसा आपके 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 टेडिंग काउंट में जब रेक आउट करेंगा तब हम देखेंगे तो यहां पे हमें तीन बार सप सपोर्ट बनेगा अब हो सब्धाव किसी यह अब रहा यहां वहां पर यहां पर वहापसा तो हमारे क्या हो आफ यहां पर ऑस बुर् survives नहीं लोगretch बुलते हैं कि सर मेरा ब्रेकाउट फेल हो गया डिकाउट फेल कि होता फेले दो चांसे दो कारण है यहां पर पहले चीज़ तु यह यहां कहां से आ रहा है अब माल लीजिए अब यह 41,100 से यह से आ रहा है और यहां पर अपने रजिस्टन के पास पहुंचते पहुंचते यह कहां पर पहुंच गया इसके कि आपका ब्रेकाउट फेल होगा क्योंकि 300 पॉइंट चल के आरा भाई जिसने 300 पॉइंट की जरनी देख लिए वो प्रॉफिट बुक तो करेगा ना और वो प्रॉफिट बुक जरूरी नहीं इस जगह के पास में आते है बुक कर ले उससे पहले भी कर सकता यह सोच जैसे आपको क्या लगा ब्रेकाउट लेकाउट लेकाउट लेके बैठे वे तो इस कंडिशन को हमें ट्रेड नहीं करना है कभी जब मार्केट बडरा रन का मतलब यह हो गया देखो बैंक निफ्टी जादा तर टाइम आप देखोगे तो ताड़े 300 चार्वांट की रेंग इसी दिन एक्स्टा और रड़नी हो गया 500-600 वहर दिन नहीं होता है यानि बाइस टेडिंग में से 15-16 टेडिंग से मार्केट 400-500 पॉइंट चार्व से 300-400 की रेंज में अपन डाउन करके क्लोज कर देगा तो हमेंसा यह ध्यान अगना है कि जब भी यह ब्रेक आउट अग थोड दिया कोई मतलब ली उस्से अगर यहां पर आकर यहां उसे रही फैनों कर दो यह प्या को दो जब प्रेक आउट कर देगा सो लोग कहां कर देंगे और फिर जब यह रेंज इस जगह पे चोटी चोटी सी रेंग मतलब यहां पर क्या होगा यह दस मिनिट बीस मिट या पच्चीज मिट आके रुक जाए मतलब जिन्हों ने यहां पर खरीदा है वह प्रॉफिट बुकिंग करने लगे वह फ्री हो गया हम वेट ही कर रहे थे अ कॉलिडेशन करें कई बार यह आपको उसी फ्लो में निकल जाएगा और आपको यह महसूस कराएगा कि यार तुम ले लिये होते यह ना देख्यों तो तुम ले लिये हो तो जादा पैसा बना करें लेकिन वह चीजे जसमें से तीन बार या चार बार ही होंगी लेकिन साथ यहां से कंसॉलिडेट करें तो आपका पैसा बनेगा यह चीजे दीन बार होंगी और साथ बार यह चीजे यहां से साथ से आठ बार चलेंगी और दो बार या तीन बार ही फेलोंगी अच्छा अगर रेजिस्टेंस घरना शुरू करता तो क्या सपोर्ट तक कर ट्रेड लेन चाहिए इस समय अगेर बेंदे पाथ बार गिता है तो यह था घयरका का और और अए तो अच्वा और यह अनु पर गोई करें अगरों करें कि पित के लिग लगे को घरने घरने स्प Sumen कहए है अगर को ए decisि बदा करें questi उत रिवक के लेस्टीज के लिगा ओमिए तो अभने वरंतर षोई मैं अप्टेट वेली तो अटेट करें तो ऐसा ऐसा करना चाहिए और नहीं चाहिए यह मैं आपसे बूच रहा हूं जाए अगर आपको वो चीज आती है आप उसको ट्रेट करना जानते हो आप बिल्कुल कर लो क्यों कि अगर अपने उसे सो दिशो बार दो सो बाट्स किया हुआ तब करो आपको समझ में आजा गा क इस जगह पर यह वेट कर रहा हूं कि अगर यह इस जगह पहुंचे और यहां ते ब्रेकाउट कर तो मैं तयार बैठा़ कर लेने के लिए अगर तो आगर वह इसी चोड़ रहा है अगर वो चार-पाँच कंडल बना की गिरता है तो फिर अनने चाह करना तो पचास कि यहां पर चार्ट काई देखु कि अगर इसे तीन वारेस्स लिया थे तीन पर सपॉर्ट वी लिया तो सपॉर्ड भी तो सपॉर्ट भी बिल्कुल भी हमें बता है कि आई डरिली अगर वह वह उआ जा तब हम आगा तो नहीं हम आगा मैं देखूंगा उसके पहले अगर आप सिर्फ ब्रेकाउट के लिए लिए बेठें और भूल लगा। तो और रेंज में आप एक जाइम्पल के लिए टी हाँ विल्कुल अब हो ता यहाँ अर। नहीं होती हर बूल दुछ कि अगर फॉट्स नहीं तू जाएंगा तो अगर अगर यह वोल दिया कि वहां पर ब्रेक आउट को ट्रेड करना चेया ब्रेक आउट या बेक डाउट इसी तरह से क्या ओगा जब ब्रेक डाम जब ऊपर से नीचे की साइड में भी जब आता था था से अपलाई करनी है push लोक ड्यक्ड पर घाउट ऐसी फ्लो में कर देताफ सांती से बैटे रहा हुँ उसके ल तो वो वापस रुड़ाती लिए वापते ही लेनी कर दिए कियो कि यहां लग जाता है वो भूआब कैंगे तो लिया सिर्छ आगतान उर्फिटी पासंड़ करने के लिए ए сосबी केशिट करूद यहां कि जब वह उपर जा तर रिचे हैं कि यहां तो और जा लिंट लोग को बहुत तेजी से कम हो जाता है, तो लोग क्या है वहां तो रुकते हैं कि हो पहले वहां पर यह पर भाग जाते हैं उसके निग्सानी से मिल जायाईगी यहां पर exit आसानी से नहीं मिलती है आप इंतिजार करो अपने setup देखो जो भी दो चार setup आपको आते हैं वेट करना सीखो हम वेट ही नहीं कर पाते हैं वेट ही नहीं करता है उसे लगता है नहीं यार छूट ना जाया यार मैं तो देखते रहे गया और मॉर्णिंग वाली पह setup पर follow करोगे तो ही पैसा बनेगा नहीं follow कर रहे हो तो भूल जाना कि यहां पर पैसा बनेगा सबसे जरूरी है discipline आपने जो बनाए हमने अपने लिए बनाए हमने अपने लिए बनाए और खुदी हम follow नहीं कर रहे तो बना के मतलब क्या होगा उसी तरह से आपका भी कोई setup ह या आपने कहीं पर देखा यह तो इस सबना रहे तो तो अपने time investment किया है जब ऊस time investment को किया है तो उसको result देखने के लिए आप आपका कोई अपना व्रेट लेने के बाद उसके बिलीव से विटके लिउट आपको पैसा अच्छा इंडेक्स ठीक है पर लोगा फ्यूचर के साथ देख सकते हो गिए पिर वो कन्फीजन होगा फ्यूचर का चार्ट जखो इंडेक्स पे मेरा उपर गया ना मेरा अपका वॉल्लूम का कोई मतलब ने मेरा वॉल्लूम तो जन्रेट हो जाता है एक बरेकाउट होगा न लेकिन इंडेक्स थे वालूम ने देखे आप ब्रेकाउट के टाइम पर कॉमपोनेंट्स देखोगे कि एचलो ब्रेकाउट आ रहा है तो एक्जामबल बैंक बैंक अथे बिखे एक तो एजब्सक्राइब क्रणा कर रहा है कि अधर भी ओर इस यहां पर कर दो आगर तो मैं उसके वॉल्लूम को नहीं देखोंगा मैं आपको सिर्फ प्राइस से मतला है वॉल्लूम देखोंगा मैं खुदी कंफूद हो जांगा मैं ट्रेड ना करो अच्छा बिना वॉल्लूम को सो पॉंट निकाल जाता है कभी तो मैं वहां पर जितनी ज्यादा इसमें हम चीजे लेना 50-50 पॉइंट मिस्करते जा रहे हो तो हमें तो जहां से प्राइस बिना जहां पर मुझे लगा कि नहीं पर पैसा डाला यह नहीं तो आप सुछ निकाल अपनी दिमाग से लेकिन छोटे-छोटे-चोटे profit एक बार gain करो और उसको जब yearly आप calculate करके देखोगे ना कि अगर मैंने दिन का 5% भी निकाला या 2% निकाला या 6% निकाला कुछ भी निकाला yearly calculate करके देखो कि यह आपका पैसा कितना हो जाता है yearly फिर आपको समझ में आएगा कि नहीं यार छोटे-छोटे profit से बड़ा पैसा ब बना लोगे लेकिन बोलना नहीं तुकि लोग बोलें कि 50% किसी की होप ही नहीं 50% किसी का बोलो को कि मंतली 50% आप्सेंट बने का तो बोला फिर क्या फाइदा पिर सिलना कर ले हम option buying के उकर है ऐसा लोग बोलते है नहीं सब मैं तो कि 50% बने का तो और कोई काम ही नहीं करें बना इस बिसनासर करें अगर किस बिसनेस में सब्सक्राइब मैं अपनी फैमिली देखते हैं तो कितने परिसंट अपर काम हो एग एंगज है और मैं कैता हूं उसकी बात कर रहोenne को कुई माल लगा के बटा है बिसनस कर रहा है शोरूम खुल के बेट किस मार्जन पर काम कर तो आगर 50% की बात करें तो तो लोगों को नहीं समझाएगा और मैं कहता हूं उसकी होप भी मत करो आप से सेट अप के अगॉर्ड पर लेते चले जाओ रिस्टू रिवर्ड रिश्यो ठीक है ट्रेडिंग साइगोलजी ठीक है तैसा बनेगा बिल्कुल तो सब कुछ रिस्क म हजार परसें रिटंदेगा याब 20 परसेंट रिटंदेगा 20-20 लाग भी ठीक गें तो लोगों कि साइकलोजी समझ में आ गई मतलब किसी को रिस्क मैंख्मेंट लेकिन कितनी भी वीडियो आप रिस्क मेंख्मेंट नहीं कर लोग तो मैंने पहले बताया कि एक भी सेटप आ यह सब सारी चीजिए फॉलो करने पड़ते ही उसका इस्सा है अब सर एक पर चार्ट पर देखें अब जैसे इस चार्ट को देखते है जी इस आफर चार्ट हमने लगाया दिटा अम्हारे एक केर्ड यहां पर बनी यह ऐसे फिर मार्क आपर रहारा हैं यह प्राइक्ड रॉना रहा है यह इस पर बना यह रहा है झाल नहीं है जितना यहां पर बना यहां पर गया तकि या रला हार ना लोग ये समझते हैं राला का मतलब कि हर बार इसी को टच कर 215 व करूब तो 50 फैंका जोन होगा। तो आपको मान के चलना है कि यह हमारे लिए रजिस्टेंस है ठीक है तो यहां पर पहले में खटा दू बहुत सारा हो गया यहां पर जैसे मैं एक ड्रा करता हूं यहां पर आपको दिख जाएगा और यह क्या जो मैं बोल रहा था वन तू थ्री आपको थ्री मिल गया है अगर यह इसी फ्लो में निकल जाए दूसरे में अगर मान लिजे मैंने जैसे बताया कि अगर आप बिगनर हो तो तीन बार के वादी फॉलो करो अगर आप थोड़े से जैसे सौ ट्रेड ले चुके हो तो आप दूसरे में जैसे ब्रेक आउट करेंगा आप ले सकते हो इसके तो अगर आप इसको ट्रेड करोगे इस जर्नी को ट्रेड ब्रेक आउट इस जर्नी के बाद अगर ब्रेक आउट होता ना तो आप यहां पे क्या होगा आपको लगे ब्रेक आउट तो जब भी ऐसा मोमेंटम बने यानि मार्के चंटिनिव करके जा रहा आपको यहां पर प कि यो бо केंडल और जो इनोंने जिनने बाइंग किया बार वह दो निकल जाये तो फिर नए यहां पर आएंगे कब जो ब्रेक IATA करे अब關係 करने के बाद यहां पर ब्रेक आउट करें तो यहां पर मुझय डरनी लगता हैं यहां पर मुझे डरनी लग आएंगे और जो नये जो forg विंदजार करेंगे टीजन हो नहीं करतें अटक को फॉन करतें। दोो साल 3 साल चाल चाल के साल टेकर रहा घते हैं तुश तो सी तरीके Mihalini to तो यहां पर जैसे इसका ब्रेकाउट होगा हम इसको ट्रेट करेंगे और इसका एसल हमेंसा लगाते हैं अगर इस लो को आके टेस्ट करने के बाद फिरते जा रहा है और यहां जाके पिर जाके यहां पर अपर जानो तो थोड़ा साइल फिर लोग को ब्रेकनी करना चाहिए तो जाला क्यार बने हुए लोग न किन ग्रार बने हुए उनक ने अटेंडीन अल्यां यह थे के बैदे कंटीनिव जल्रेक्च चल्रेक्टेशर बने ब्रेक आट ऐसे बीक आटीड और यह और और निचे से ट्रेंड लाइन फिज़े शेंड प्रेट प्रेंग डिज़े असेंडियों ऑफ लेगड चांट ब्रेट ने आट यह जा झालन बने तो डेक तो डिकत अब लोग बोले थे हैं डबल टॉप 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 बॉटम डबल भाटम डब बॉटम डब यह बहुत सारी चीजे से कंफुजन क्रिएट करने अच्छा मतलब लोग यह चीजे अब यहां पर बन गई असेंडिंग ट्राइंगल अब क्या होगा कुछ चीजे यहां प कब बन गया बन गया है क्या है क्या वो ब्रेक आउट अब उसी तरह से क्या होगा रिपल टॉप बनेगी है क्या ब्रेक आउट किया तो उस सब पैटन पैटन निकालने से यह पैटन कब काम करेगा तो हम डेली चार्ट पर टेट करते हैं तो टार्गेट निकालने में असान हम इंट्राडे कर रहे हैं पांच मिट पर कर रहे हैं ब्रेक आउट गया बाहर रहा है यह पैटन जैसे स्टॉक में कर रहे हैं तो आपने वो कप की जो है उसे टार्गेट ले लिए लिए लेकिन कप हैंडल पैटन हम फॉलो ही तब करते जब 6-8 मंथ हो जाते रहे हैं तो अब हम उसे लागे साफ बातो बहुत सब्सक्राइम ख़ाए लिए लिए रहे हैं तो हम इस अबड़ जाते क्लाइब इस सब्सक्ति हैं ए लेंगे बरेक आउटारम ए चवरें कि बंड़ गया ट्रेटी तो पार्शा देगा इजरेगा ब्रेकाउट और तो थे देगा पैसा आज और सक्वी इह आज मरने पर आज आज के आपड को हो गया और यह दूसरा हो गया दूसने के बाद या बिरेक कर दिया तो हमें इसको follow नहीं करना है, अगर आप ले चुके हो, आप यहाँ पर रिस्क ले सकते हो, लो पिछला हाई जो बनेगा यहाँ पर, हमारा जो swing हाई जो भी है, वो हमारा यहाँ पर हम पर्फेक्ट चार्ट पर चलते हैं, जो आपको अभी करना है पहले, एक्सपिरियंस के बाद ना, बहुत दिन तो ऐसे होते हैं, हम चार्ट देखते भी नहीं है, दिमाग में वो लेबल चलते रहते हैं, डाइट बाइंग कर लेते हैं, वो सारी चीज़े आपके साथ में आ यहाँ पर है फर्स्ट यहाँ पर सेकेंड और यहाँ पर थर्स दो चीजे नहीं मैं बनाpeł सेकेंगे तो तीसरा यहां पर सपोर्ट भी ले रहा यह, यहां पर नहीं बना रहा है तो हमें इसी लिए मैं बोल रहा हूं कि दूसरी बार में आपको अभी शुरुआत में नहीं करना है इसी तरह से यह फेल हो जाएगा और यहां पर क्या होगा एक, दो, तीन, तीन बार यहां पर आया तो यहां पर क्या कर रहा है यह सपोर्ट को मार्केट का ट्रेंड आज क्या दिखा रहा है कल ट्रेंड तो अच्छा किस साइड में रहेगा यह अब अब साइड में तो यह हमें साथ दिमाग में रखना है लोग सिर्फ सपोर्ट रिश देखने आपको इसे थेशाध रखने में लिए कि कहां पर आगला रजिस्टνस भी कहां पर हमें दिखना जानका अगला रजिस्टंस भी दिखते और कल वाला क्लोज हमारे लिए सपोर्ट है. यह आपके दिमाग में रहने जही है. यह सपोर्ट रेस्टन्स पें बनाने में नहीं. यह साइकलोजिकल जलता रहेगा. क्योंकि कल की क्लोजिंग अपने आप में सपोर्ट रिशिटन्स है. हम उसके उपर है वह सब्सक्राइब उसके नीचे है तो अटमेटिक रजिस्टेंस थिक तरह से आज का तो आज का हाई वी हमारे लिए क्या है रजिस्टेंस तो यहां पर आपको ट्रेड लेना है ना तो पहले आपको यह दिखे निकाला तो ठीक है नहीं तो यहां तो यह घुमेगा गुमेगा वट सर यह जो जो चैनल बनी से एक बहुत है अब दो सवाल या सकता है कि यह जो कैंडल बनी यह टॉप पर जा कि जब उस तेम पर अगर आपको इसका थोड़ा सा बॉड़ी और कम होती तो यह परफेट शूटिंग स्टार है तो फिर क्या करते है आप तो शूटिंग स्टार अगर पिछले वाले लो के नीचे वह ट्रेड करता तो तो बहुत अच्छा ट्रेंड गया इस ट्रेंड में आप एक ही ध्यान द यह जहारा है रहा है अगर शूटिंग स्टार बने मैं तwater आज इक्शो और तब हुट करेगा मेर्लini को शूटिंग स्टार के लिए गिंट इक टारी मोंनटम के ता में घरी सूटिंग स्टारard कर दो एक शूटिंगर चारें लुक्त होग ठरालित पर इस को दास्तल पहन द लुकार शुटिंग सबना तå वुर्याट कारिए अगर शुटिंग सबना इक ब्रॉटिंग लुटिंग जाङ कनदल बनीis के अनोग तो बोका होगी हुआ उसे धोटिंग सिर्फ के विधू को ठRAD किया शुटिंग सबने भी फोलेज सबना अगर शूटिंग सब्सक्राइब बिल्ग बट आप केहरें कि नहीं मैं वो देखी नहीं देखी नहीं मैं सिर्फ और सिर्फ देख रहा हूं कि ब्रेक आट वो तो कि मैं बताएं ना कि सुटिंग स्टार या फिर कोई भी हैमर केंडल दो केंडल फॉलो करते उसको उसको तब ज्यादा तर वो बेस्ट तब होगी आइडियल तब होगी जब वो फ्लो में जाता है यानि एक कट्रेंड होते हुआ है यहां पर सुटिंग स्टार बन गई ठीक है यहां पर सुटिंग स्टार केंडल बन गए लेकिन सुटिंग स्टार में प्रॉफिट बुक दिखे सुट पौजीचन ही नहीं ignore क्योंकि मार्केट सारा जिन गुम गा तो पौजिशन किती के बास हे नहीं करने के लिए शचिसे और हम पॉटिव करें हैं थो इसलो निचार निचे की सार AlgBER करें यहां पे अगर सुटेंढर को मैन को Lawrence on के बोट में सारी में दिम्रीट का profit looking होगी और हम जो नए seller active होंगे तो इसको force fully नीचे की side में लेके आएंगे double force लगा हम आपके पास पहले से position है मैं आपकी square है मैं खरीदने के लिए आगया force लगा यहाँ पर क्या होगा सिर्फ एक बैठा है सिर्फ करने वाला position तो ही नहीं किसी के पास हमने sell करने के लिए तो मैं बैठाओं कि shooting star देखके मैं trade करूंगा तो स्केंडल को मैं trade कर दिया लेकिन पीछे जो backup हमें आना चाहिए तो बैक आप यहाँ मिले नहीं कर दूंगा वही मैं समझें सा रहा हूं उस का situation में जब market चालू वा चुका है तो एक rally होनी चाहिए upside या downside उसके बाद बनेगा ना तो काम करेंगा तो आप लोगों को यह जो concept support and resistance और breakout कि अगर आप पूरी वीडियो नहीं देख रहा है तो चीज़ों समझने पाऊ होगा हमने लाक्ट किसी वीडियो में डिसकत कर दिया रहे हमने यह बताया हुआ कि कभी भी market जब round figure के आज पास में पहुचे 42,000 43,000 41,500 500 वाला और 1000 वाले round figure के आज पास पास पहुचे तो पह उसके बीच में उसने 15-20 मिट का टायम बिता लिया है ना फिर जैसे वो उपर वाली रेंज को करेंगा फिर आपका पैसा बनेगा लेकिन इस बीच में लोग क्या करते कहीं भी घुचते रहते हैं कुछ भी setup बन गया गुच जा एक एक इमपॉर्टेंट रजिस्टेंट के यहां पर बड़े लोग आपके साथ खेलने वाले हैं क्योंकि वो एकदम से आगे गए का इच्छा ब्यालेस हजार को क्रोस करो गए आओ तुम खरीदो खरीदो मालिया पर खरीदो और फिर वो एक बड़ी बनादेगा दो मिन लगते हैं दो मिनिट में सौ पॉंट की एंड सब्सक्राइब होता है वहां पर आपको इलाट होके बैठना देखते रहना है वहां पर कि उसके जितने पास पहुंच रहे हैं मोमेंटम वहां पर जैसे ब्रेक हो आप वहां पर सोच बिचार मत करो जो भी प्रॉपिटर को लेके भाग जाओ अगर ऑप्सन बायर बनना है तो चोर बनना पड़ेगा जो दिख रहा है पहले लेके भाग जाओ सबके घर का सब कुछ लेके नहीं जा सकते हैं जो चोटी चीज़े मिली उसको लेके भागो आप ऑप्सन बायर बन जाओ यहां पर मैं एड़ करना चाहूंगा इसका रीजन क्या होता है यह 42,000 के बाद स सेलिंग जैसे आ सकती है देखो अगर अभी तो आप बायर की तना सोच रहे हो अगर आप सेलर की तना सोचो सेलर ने हजारों करोडर रुपे लगा रहा है बिल्कुल आप आप क्या कर रहे हो आप ने 10,000, 20,000, 30,000 लगा है आपके हम करोडों लोग है और ऑप्शन बायर अक दिलिया बायलेजर का बिल्कुल आपको लगानी यह उपर जारी ऊपर जारी यह तो ट्रेंड है फणाना ने दिमा का जिलिया आपने जैसी बायलेजर का और उपर जाए उपर जाए और अशी लंका लग जाई थे तुम्हार तो 10,000 पर पे पांच जार दो जार पंशन जो और आपको लग रहा है कि आप मार्केट में आके कुछ कर रहे हो जो ऑपरेटर है उसके पास ये बैंक रिप्टी किसे बूव रहा है एजी एफसी बैंक इसके पार पहले कॉंडिटी है उसके पार 10,000 क्रोड का स्टोकी पड़ा हुआ है वो क्या करेगा अच्छा मुझे गरा बैठाना है हाँ जबसे लगा नहीं गिरा दो बैठाना है बैठाना है उसने गिराया नहीं और यहां पर एड़ गैंडल बनी तो वह इंडिक्स को मूव कर देगा इस टॉक की वज़े से और जब उसे लगेगा ना कि मुझे खरिदवाना है तो उसने बेचा हुआ था पैस हुआ है तो आपको एलट रहना है वहां पर अपनी बड़ी पोजिशन बना के बैठा हुआ है और वहां पर उनके साथ कहीं हम हो लिए तो मज़ेगा आता है तो यह सब चीजे आएंगी जैसे आप देखोगे मार्केट को चार्ट को लिखोगे तो यह चीजे आपको दिखन में बैखे थोड़ा पानी हम भी पी लेंगे बद उसके अपोजित ज्यादा दूर तक नहीं तहर पाएंगे फिर खतम ही होना है फिर तो उसके साथ में ही चलो किया हुआ था सब्सक्राइब लाट फाइनली इस वीडियो को शेयर जरू कीजेगा अगर आपके को सवाल आप को एंड सीन पर मिल जाएगी आई बटन पर मिल जाएगी जाके कंप्लीट देखिये एंड शेर दूरू कीजेगा तो थैंक यू सो बेरी मिच सब्सक्राइब ने नेक्स वीडियो तिल ना ताइम युगो सेल्फमेट एंड जाहन